महिलाओं के साथ अब पुरुषों को भी आत्मनिर्भर बनाने का कार्य जारी है। वैज्ञानिकों ने हाल ही में एक रिसर्च में सफलता पाई है। उनका कहना है कि अब दो पुरुष मिलकर बच्चा पैदा कर सकते हैं। अब बच्चा पैदा करने के लिए महिलाओं की जरूरत नहीं होगी। आने वाले समय में महिला के बगैर दो पुरुष मिलकर बच्चा पैदा कर सकेंगे। चूहों पर रिसर्च किया गया जो कि पूरी तरीके से सफल रहा है। जल्द ही इंसानों पर भी इसे लागू किया जाएगा। आने वाले समय में दो पुरुष बच्चा कैसे पैदा करेंगे, क्या कहते हैं शोधकर्ता, बताते हैं आपको आगे की रिपोर्ट में। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बच्चे पैदा करने के लिए अब महिलाओं की जरूरत नहीं होगी, ये कहना शोधकर्ताओं का है, जिन्होंने हाल ही में चूहों पर एक रिसर्च किया है और अब दावा किया जा रहा है कि आने वाले समय में इंसानों में भी ये मुमकिन हो सकेगा। मतलब ये है कि इंसान भी दो पुरुष मिलकर बच्चे पैदा कर सकेंगे। हालांकि इसमें काफी वक्त लग सकता है, ये भी कहना शोधकर्ताओं का है। फिलहाल पुरुषों पर यह शोध किया जा रहा है। दुनिया में किसी के भी जन्म के लिए अभी तक नर और एक मादा चाहिए होती है। मनुष्य की बात करें तो पुरुष और महिला के बिना प्राकृतिक रूप से बच्चे पैदा नहीं किए जा सकते, लेकिन आने वाले समय में ये मुमकिन होगा कि दो पुरुष मिलकर बच्चे पैदा करेंगे। आपको बता दें कि मेल सेल्स यानी कि पुरुषों की कोशिकाओं से भी बच्चों का जन्म अब हो सकेगा। ये खास रिसर्च जापान के वैज्ञानिकों ने किया है, जहां उन्होंने एक ऐसा चूहा पैदा किया जिसके दो पिता हैं। मां के बिना सिर्फ दो पिताओं के सेल्स की मदद से चूहों को पैदा किया गया है। मतलब ये है कि वो चूहा केवल नर कोशिकाओं से तैयार किए गए अंडे से पैदा हुआ है, जिसके लिए जापानी वैज्ञानिकों ने पहले नर चूहों के शरीर से कोशिकाओं को निकालकर पहले उसे अंडा बनाया, फिर नर चूहों के स्पर्म और अंडे को मिलाकर चूहा पैदा किया है। इस रिसर्च ने गे कपल को एक नई उम्मीद दी है। पुरुषों पर अगर ये शोध सफल साबित होता है तो गे कपल भी आने वाले समय में अपना खुद का बच्चा पैदा कर सकेंगे। जापान के वैज्ञानिक ने इस शोध की जानकारी ह्यूमन जीनोम एडिटिंग के तीसरे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के दौरान पूरी दुनिया को दी है। वहां बताया गया है कि कैसे दो नर चूहों से चूहा पैदा करवाया गया है, उसकी पूरी प्रक्रिया अच्छे तरीके से समझाई है और ये भी बताया है कि आने वाले समय में ये रिसर्च अब पुरुषों पर किया जाना है, जिसके बाद महिलाओं की जरूरत नहीं होगी अगर पुरुषों को बच्चा पैदा करना है तो। आपको बता दें कि रिसर्च के दौरान वैज्ञानिक ने पुरुष के एक्स वाई क्रोमोसोम्स को महिला के एक्स एक्स क्रोमोसोम्स में बदल दिया, जिसके बाद आसानी से दो नर चूहे ने मिलकर चूहा को जन्म दिया है। और इस सफल परिणाम के बाद अब बारी इंसानों की है।
इंसानों में भी इस शोध को सफल साबित करने की कोशिश जारी है। वैज्ञानिकों का कहना है कि आने वाले समय में दो पुरुष से बच्चा पैदा हो सकेगा। हालांकि द गार्जियन की एक रिपोर्ट ये भी कहती है कि समाज को अभी इस तरह के एक्सपेरिमेंट के लिए काफी वक्त चाहिए, क्योंकि समाज इस चीज को स्वीकार अभी नहीं कर सकता कि दो पुरुष ने बच्चे को जन्म दिया है। इसी वजह से ही अभी इसमें काफी समय लग सकता है। हालांकि जो शोधकर्ता हैं वो इस रिसर्च को अब जल्द ही पुरुषों पर शुरू करने वाले हैं। मनुष्यों पर ऐसा विचित्र शोध करना किसी चूहे पर शोध करने से ज्यादा मुश्किल साबित हो सकता है, ये भी बात कही जा रही है। इंसानों में भी इस शोध को अ, सफल साबित करने की कोशिश लगातार जारी है। हालांकि अब आगे इस पर क्या कुछ कहते हैं वैज्ञानिक, समय आने पर पुरुषों पर हुए इस रिसर्च के बारे में भी जानकारी दी जाएगी। अपडेट अगर कोई आती है तो वो आप तक हम जरूर साझा करेंगे। तब तक आप अपनी प्रतिक्रिया इस पूरे खबर को लेकर, जिस तरीके से यह रिसर्च किया गया है और जिस तरीके से बदलाव हो रहा है, मतलब ये है कि पहले महिला और पुरुष मिलकर बच्चे पैदा करते थे, लेकिन आने वाले समय में अब सिर्फ पुरुष मिलकर बच्चे पैदा कर सकेंगे। इसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। धन्यवाद।